हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sikandar Classes पर। आज हम 8 March को जो Social Science का प्रथम पाली में एग्जाम होगा उस पर उसका ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं। इसको आप लोग शुरू से लेकर अंत लास्ट तक जरूर देखेंगे, लास्ट तक जरूर देखेंगे, क्योंकि इसी से आप लोग का कम से कम 40 क्वेश्चन जरूर रहेगा, 40 क्वेश्चन जरूर रहेगा। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, इनमें से कौन देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था, इनमें से कौन देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो किसमें है? तो भारत में। किसमें है? भारत में। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? किसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? तो कृषि क्षेत्र को। किसको कहते हैं प्राथमिक क्षेत्र? कृषि क्षेत्र को, या पशुपालन या मछली पालन, पशुपालन या मछली पालन, मत्स्य पालन या जंगली से वस्तु को प्राप्त करना, ये सभी जो है प्राथमिक क्षेत्र आता है, प्राथमिक क्षेत्र आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो 15 March 1950 को, 15 March 1950 को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, जवाहर रोजगार योजना लागू हुआ, जवाहर, जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ? जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ नवासी में। कितना? उन्नीस सौ नवासी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? आप लोग अच्छा से इसको देखिएगा, थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा होगा। राष्ट्रीय विकास परिषद, आप लोग आवाज़ को ध्यान सुनिएगा। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो उन्नीस सौ बानवे में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में, छः अगस्त उन्नीस सौ बानवे, छः अगस्त उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, छः अगस्त उन्नीस सौ बानवे में। चलिए आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा, बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, योजना आयोग को भंग कर कौन आयोग लाया गया? योजना आयोग को समाप्त करके कौन आयोग लाया गया? तो नीति आयोग। कौन लाया गया? नीति आयोग, नीति आयोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। नोबेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेशी अर्थशास्त्री है, अर्थशास्त्री है, अर्थशास्त्री है। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेशी अर्थशास्त्री है। तो प्रोमो यूनुस, प्रोमो यूनस, प्रोमो यूनुस, यूनुस, यूनुस। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन, किसने कहा बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है? किसने कहा बिहार के विकास के बिना भारत का संभव नहीं है? तो A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam ने। किसने कहे थे? Doctor A P J Abdul Kalam ने। किसने? Doctor A P J Abdul Kalam ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश कहलाता है। जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश कहलाता है। तब विकसित देश। कौन देश कहलाएगा? विकसित देश। जिसका राष्ट्रीय आय अधिक होगा वो क्या होगा? विकसित देश होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में नीति आयोग की स्थापना कब हुआ? भारत में नीति आयोग का स्थापना कब हुआ? योजना आयोग को खत्म करके भंग करके लाया गया था नीति आयोग, कब लाया गया? तो 2015 में। कब लाया गया? 2015 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? निम्नलिखित में किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? तो बिहार को। किसे कहते हैं? बिहार को। पिछड़ा राज्य कौन है? बिहार है। पिछड़ा राज्य कौन है? बिहार है। इनमें से कौन पिछड़ा राज्य है? बिहार है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है? योजना आयोग का पदेन अच्छे अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री। कौन होते हैं? योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है? किस क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है? तो सेवा क्षेत्र। किसको? सेवा क्षेत्र को बोलते हैं तृतीय क्षेत्र। सेवा क्षेत्र को क्या बोलते हैं? तृतीय क्षेत्र। अगर कहेगा द्वितीय क्षेत्र तो हो जाएगा औद्योगिक क्षेत्र। औद्योगिक क्षेत्र कहेगा तो द्वितीय क्षेत्र। औद्योगिक क्षेत्र क्या हो जाएगा? द्वितीय क्षेत्र। और कृषि क्षेत्र कहेगा तो प्राथमिक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र। लेकिन सेवा क्षेत्र कहेगा तो तृतीय क्षेत्र। चलिए आप लोग को समझ में आ रहा होगा, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, मुद्रा के कार्य हैं। मुद्रा के कार्य हैं। देखिए 2018 में पूछा हुआ, मुद्रा के कार्य हैं तो माध्यम मापक संचय भुगतान होता है। माध्यम मापक संचय भुगतान, तो इनमें से सभी। मुद्रा क्या कार्य हो जाएगा? इनमें से सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या है? विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या है? तो विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या है? तो मुद्रा। क्या है? मुद्रा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, साख का क्या अर्थ है? साख का क्या अर्थ है? तो विश्वास करना और ऋण लौटाने की क्षमता। विश्वास करना और ऋण लौटा ऋण लौटाने की क्षमता। तो ए और बी दोनों, ए और बी दोनों, ए और बी दोनों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन विधि ग्राही मुद्रा नहीं है? विधि ग्राही मुद्रा नहीं है, विधि ग्राही मुद्रा नहीं है। तो दस रुपये का नोट, दस रुपये का नोट, दस रुपये का नोट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन, एटीएम का क्या अर्थ है? एटीएम का क्या अर्थ है? तो स्वचालित machine, automatic teller machine, automatic teller machine मतलब स्वचालित टेलर मशीन, स्वचालित टेलर मशीन, स्वचालित टेलर मशीन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इनमें से कौन मुद्रा का साख पत्र नहीं है? मुद्रा का साख पत्र नहीं है। इनमें से कौन मुद्रा का साख पत्र नहीं है? तो चित्र मुद्रा, चित्र मुद्रा, चित्र मुद्रा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, रूस की मुद्रा है, रूस की मुद्रा है, तो रूस की मुद्रा है तो रूबल। क्या है? रूस की मुद्रा क्या है? रूबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दोबारा क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम, विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या है? तो विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या था? मुद्रा। क्या था? मुद्रा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। साख का संबंध है, साख का संबंध है तो गरीबी से, उधार से, दोनों से, विश्वास से। तो साख का क्या अर्थ है? तो साख का क्या अर्थ है? तो विश्वास। क्या है? विश्वास। साख का क्या अर्थ है? विश्वास या भरोसा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान दीजिएगा। मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर अर्थ विज्ञान, अर्थ विज्ञान घूमता है। यह किसके, माने यह किस अर्थशास्त्री ने, किसका अर्थ, किस अर्थशास्त्री का कथन है? माने किसने कहा कि मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर अर्थ विज्ञान घूमता है? तो किसने कहा? तो मार्शल ने। किसने कहा था? मार्शल ने कहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। बार बार एग्जाम में पूछता है भारत में वित्तीय वर्ष किसको कहा जाता है? तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च, एक अप्रैल से इकतीस मार्च को क्या बोलते हैं? भारत में वित्तीय वर्ष बोलते हैं। एक अप्रैल से इकतीस मार्च, एक अप्रैल से इकतीस मार्च। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? भारत के किस राज्य में, भारत में किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो गोवा। किसमें है सबसे ज़्यादा है? गोवा में। अब बिहार के किस जिले में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? जब बिहार का बात किया जाए, भारत का बात किया जाए तो गोवा, लेकिन बिहार का बात किया जाए तो पटना। बिहार का बात किया जाए तो किसमें सबसे ज़्यादा है? पटना में। किसमें? पटना में। चलिए आगे बढ़ते हैं। दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब ल, कब लगाया था? राष्ट्रीय आय का अनुवाद कब लगाया था? तो अठारह सौ अड़सठ में। कब लगाए थे? अठारह सौ अड़सठ में। कब लगाए थे? अठारह सौ अड़सठ में। और कितना लगाए थे? तो बीस रुपया प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति वार्षिक आय कितना बताए थे? बीस रुपया। प्रति व्यक्ति वार्षिक आय कितना बताए थे? बीस रुपया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत इनमें से किसे शामिल नहीं किया गया? प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत किसे शामिल नहीं किया गया है?
तो क्या है? तो आयकर। क्या है? आयकर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। सन 2008 2009 के अनुसार भारत की प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति औसत आय कितनी थी? सन 2008 और 2009 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? तो पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे, पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे थी, पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्पादन एवं आय गणना विधि सर्वाधिक दृष्टिकोण से है। उत्पादक एवं आय गणना विधि सार्वजनिक दृष्टि से उपयुक्त है। इनमें से सभी है, इनमें से सभी है, इनमें से सभी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाले सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? गैर संस्थागत, गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाले सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? तो महाजन। क्या है? महाजन, महाजन, महाजन। गैर संस्थागत वित्त करने वाले, वित्त प्रदान करने वाले सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? तो महाजन। क्या है? महाजन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। भारत में, थोड़ा इसको बड़ा करते हैं। कह भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं? भारत में कुल कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं? कितने हैं? तो उन्नीस हैं। कितने हैं? उन्नीस हैं। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला कौन है? संस्थागत वित्त प्रदान करने, आराम से ध्यान सुनिएगा। निम्नलिखित में कौन संस्थागत वित्त साधन कौन है? संस्थागत वित्त, गैर संस्थागत मानी संस्थागत, तो हो जाएगा व्यावसायिक बैंक, व्यावसायिक बैंक, और बाकी सभी जो हैं गैर संस्थागत हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। व्यावसायिक बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में। कब किया गया था? उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ उनहत्तर में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? एग्जाम में बार बार पूछता है, भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो मुंबई को। किसको कहते हैं? मुंबई को। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के केंद्रीय बैंक कौन है? भारत में के केंद्रीय बैंक कौन है? तो Reserve Bank of India, Reserve Bank of India, Reserve Bank of India, Reserve Bank of India. चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। इनमें से कौन संस्थागत वित्त का साधन है? संस्थागत वित्त का साधन है तो व्यावसायिक बैंक, व्यावसायिक बैंक। कब हुआ था? भारत में रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुआ था? भारत में रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुआ था? तो 1935 में। कब हुआ था? 1935 में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? तो कब हुआ था? 1904 में। कब हुआ था? 1904 में, 1904 में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर।
देश के अभी कार्यरत, देश में अभी कार्यरत क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की संख्या कितनी है? देश में अभी कार्यरत क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की संख्या कितनी है? तो एक सौ छियानवे है। कितना है? एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य में कार्यरत, राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है? राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है? तो पच्चीस। कितनी है? पच्चीस है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय कब बनी थी? सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय कब बनी थी? तो उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में कब बनी थी? उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्थागत कौन है? दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्थागत कौन है? तो भूमि विकास बैंक, भूमि विकास बैंक, भूमि विकास बैंक, भूमि विकास बैंक। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। किस शहर को भारत की वित्तीय राजधानी कहा जाता है? इस बार दो बार रिपीट हो रहा है। किस शहर को भारत का वित्तीय राजधानी कहा जाता है? इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस क्षेत्र में महाशक्ति के रूप में उभर रही है? भारत जो है, भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस क्षेत्र में शक्ति के रूप में उभर रही है? तो सॉफ्टवेयर के रूप में। किसके रूप में? सॉफ्टवेयर के रूप में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। नरेगा के अंतर्गत ग्रामीण मजदूरों को साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की आवश्यकता होती है, व्यवस्था होती है? तो कम से कम सौ दिनों के लिए। कितना के लिए? सौ दिनों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में कौन बीमारू राज्य है? निम्नलिखित में कौन बीमारू राज्य है? तो बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, इनमें सभी। तो इनमें से सभी, इनमें से सभी जो है बीमारू राज्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। कौन बीमारू राज्य नहीं है? कौन बीमारू राज्य नहीं है? कर्नाटक। कर्नाटक जो है बीमारू राज्य नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र कहा जाता है? तो उद्योग। उद्योग को क्या बोलते हैं? द्वितीय क्षेत्र बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? कोयला, पेट्रोलियम, विद्युत। तो इनमें से सभी है। इनमें से क्या है? सभी है। इनमें से सभी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में सेवा क्षेत्र को सामान्यतः कितने वर्गों में बांटा गया है? भारत में सेवा क्षेत्र को सामान्यतः कितने वर्गों में बांटा गया है? तो दो वर्गों में। कितने वर्गों में? दो वर्गों में।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। बिहार एक राज्य है, बिहार एक राज्य है तो कृषि प्रधान राज्य है। बिहार एक कैसा राज्य है? कृषि प्रधान राज्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। पूंजी, मानव पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक कौन नहीं है? मानव पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक नहीं है, क्या नहीं है? तो कोई नहीं, क्या हो जाएगा? कोई नहीं, क्योंकि सभी जो है है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। बिहार सॉरी आर्थिक विकास का दूसरा नाम क्या है? आर्थिक विकास का दूसरा नाम क्या है? तो कृषि क्षेत्र। आर्थिक विकास का दूसरा नाम क्या है? कृषि क्षेत्र। सॉरी, आर्थिक विकास का दूसरा क्षेत्र क्या है? तो औद्योगिक क्षेत्र। क्या है? औद्योगिक क्षेत्र। आर्थिक विकास का दूसरा क्षेत्र कहेगा तो क्या बोलेंगे? औद्योगिक क्षेत्र। आर्थिक विकास का दूसरा क्षेत्र क्या है? औद्योगिक क्षेत्र है। पहला बोलेगा तो बोलेंगे कृषि क्षेत्र, पहला कहेगा तो कृषि क्षेत्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? तो सेवा क्षेत्र। क्या है? सेवा क्षेत्र। आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? सेवा क्षेत्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सी सेवा सरकारी है? कौन सी सेवा सेवा सरकारी है? तो बैंकिंग। बैंकिंग सेवा जो है सरकारी है। बैंकिंग सेवा क्या है? सरकारी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। कौन सी सेवा गैर सरकारी है? कौन सी सेवा गैर सरकारी है? तो मॉल। मॉल जो है गैर सरकारी है। मॉल जो है गैर सरकारी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जनसंख्या का लगभग कृषि पर हिस्सा है। जनसंख्या का लगभग कृषि पर हिस्सा है। कृषि पर कितना हिस्सा है? तो सतासी प्रतिशत, सतासी प्रतिशत। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। भारत में, हमारे देश में सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ हुआ था। हमारे देश में सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ कब हुआ था? सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ कब हुआ था? तो 2001 में, 2001 में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। सभी क्वेश्चन एग्जाम के लिए मोस्ट वी वी आई है, इसलिए आप लोग इसको अच्छे से याद कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? Ford Motors, Coca Cola, Samsung.
इनमें से सभी, तो इनमें से सभी, इनमें से सभी जो है बहुराष्ट्रीय कंपनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। इनमें से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है तो Parle and Tata, Parle and Tata, Parle and Tata. चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, मानव पूंजी के प्रमुख घटक है, मानव पूंजी के प्रमुख घटक है तो इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं है, इनमें से कोई नहीं है, क्योंकि मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं? पाँच हैं। मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं? पाँच हैं। कौन कौन? भोजन, वस्त्र, आवास, स्वास्थ्य, शिक्षा। भोजन, पहला भोजन, दूसरा वस्त्र, तीसरा आवास, चौथा स्वास्थ्य, पांचवा शिक्षा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित नहीं किया गया है? नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित नहीं किया गया है? तीन, नियंत्रित अर्थव्यवस्था, नियंत्रित अर्थव्यवस्था को सम्मिलित नहीं किया गया है। नई आर्थिक नीति किसको सम्मिलित किया गया है? तो उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। वैश्वीकरण के मुख्यतः अंग है, मुख्य अंग हैं, वैश्वीकरण के मुख्य रूप से कितने अंग हैं? तो वैश्वीकरण के मुख्य रूप से कहेगा कितने अंग हैं? तो पाँच अंग हैं। वैश्वीकरण के मुख्य रूप से कितने अंग हैं? पाँच हैं। लेकिन ऑप्शन में पाँच नहीं दिए तो क्या मारेंगे? चार। क्या मारेंगे? चार। लेकिन मुख्य रूप से कहेगा पाँच तो पाँच हैं। कितने हैं? पाँच हैं। लेकिन अगर नहीं दिया रहेगा ऑप्शन में तो क्या मारेंगे? चार। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहेगा नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित नहीं किया गया? तो नीति नियंत्रण अर्थव्यवस्था में। कहेगा नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है? तो उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण को, तीनों को सम्मिलित किया गया। उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण तीनों को सम्मिलित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों का निर्धारित करने वाली संस्था कौन है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करने वाली संस्था कौन है? तो इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पार्ले समूह के थम्स अप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीदा था? पार्ले समूह के थम्स अप ब्रांड ने थम्स अप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीदा था? तो किसने खरीदा था? तो कोका कोला ने। किसने खरीदा था? कोका कोला ने। किसने? कोका कोला ने। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। दूरसंचार व्यवस्था नहीं है, दूर संसार, दूर संचार व्यवस्था नहीं है तो संवाद, संवाद जो है दूर संचार व्यवस्था नहीं है। आगे बढ़ते हैं। नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है? तो उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी को, उपर्युक्त सभी को सम्मिलित किया गया है। चलिए अगला बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? तो वैश्वीकरण का अर्थ है व्यापार, पूंजी, तकनीक हस्तांतरण, सूचना प्रवाह, हमारे देश की अर्थव्यवस्था, विश्व की अर्थव्यवस्था समन्वय। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर।
कर स्वर्ण आभूषणों की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए किस मान्यता का चिन्ह होना आवश्यक है? मतलब आभूषणों को लिए माने सोना चांदी को शुद्धता की जांच करने के लिए किसका चिन्ह होना आवश्यक है? तो I S I I sorry hallmark का किसका होना चाहिए? हॉल मार्क का। किसका होना चाहिए? हॉल मार्क का। किसका होना चाहिए? हॉल मार्क का। खाद्य पदार्थों में रहे कहेगा तब कहेंगे I S I I S I. खाद्य पदार्थों में कहेगा तब बोलेंगे। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। करा भारत में सूचना अधिकार का अधिनियम पारित हुआ। सूचना, भारत में सूचना अधिकार का अधिनियम पारित हुआ, कब पारित हुआ था? तो 2005 में, अक्टूबर 2005 में, अक्टूबर 2005 में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। भारत उपभोक्ता भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस घोषणा की घोषणा कब लागू हुई? भारत भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब की गई थी? ये बार बार एग्जाम में पूछता है। तो उन्नीस सौ छियासी में। कब किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो पंद्रह March को। कब मनाया जाता है? पंद्रह March को। ये भी एग्जाम में बार बार पूछता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। यदि किसी वस्तु या सेवा का मूल्य बीस लाख रुपये से अधिक तथा एक करोड़ रुपये से कम हो तो उपभोक्ता कहाँ शिकायत करेगा? कहाँ शिकायत करेगा? तो राज्य आयोग में। किसमें शिकायत करेगा? राज्य आयोग में। राज्य आयोग में बीस लाख से अधिक और एक करोड़ से कम रहेगा तो राज्य आयोग में। अगर बीस लाख से कम रहेगा, बीस लाख से कम रहेगा तो जिला आयोग में। अगर एक करोड़ से अधिक रहेगा तो राष्ट्रीय आयोग में, राष्ट्रीय आयोग में। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग को अच्छी समझ में आ रहा होगा। सोने की आभूषण की शुद्धता की पहचान के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो हॉल मार्क का। किसका? हॉल मार्क का। खाने वाले वस्तु कहेगा तो Agmark, sorry I S I. चलिए आगे बढ़ते हैं। हॉल मार्क की शुद्ध शब्द लोगों किस वस्तु की गुणवत्ता का प्रमाण करने के लिए है? तो सोने की आभूषण, सोने की आभूषण। चलिए आगे बढ़ते हैं। उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए कितना शुल्क लगाती है? तो इनमें से कोई शुल्क नहीं। उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए कोई शुल्क नहीं है, कोई शुल्क नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। कर सूचना का अधिकार किस प्रकार का साधन है? सूचना का अधिकार किस प्रकार का साधन है? सूचना का अधिकार जो है किस प्रकार का साधन है? तो वैधानिक, वैधानिक साधन है, वैधानिक साधन है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर क्या है? राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो अठारह डबल जीरो ग्यारह चार डबल जीरो, सॉरी ट्रिपल जीरो, अठारह डबल जीरो ग्यारह चार ट्रिपल जीरो, यानी अठारह सौ ग्यारह चार हज़ार, अठारह सौ ग्यारह चार हज़ार।